Welcome to Gyantech Monu guys, SSC CHSL, ठीक है, आप लोग का जो कि नोटिफिकेशन जारी हो गया, ठीक है। कितनी पोस्ट है, ठीक है, आप लोग का क्वालिफिकेशन क्या होने वाला है, एज क्राइटेरिया होना है, एग्जाम पैटर्न क्या है, सब कुछ बताना है इस वीडियो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिए, बेल ऑन करना, इस वीडियो को सदस्य शेयर कर देना, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लें तो सबसे पहले ये नोटिस जो कि रिलीज किया गया, ठीक है। और इसमें आप लोग अगर आप लोग टेन प्लस टू पास है, यानी आप लोग अगर इंटर पास है तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये फॉर्म है जो कि 2021 का फॉर्म है, लेकिन 2022 में ये निकाला गया है, ठीक है। तो आप लोग को जो कि ऑनलाइन फॉर्म भरना जो कि आप लोग को एक फरवरी से आप लोग को सात मार्च 2022 तक भर सकते हो, ठीक है। Last date timing for payment आप लोग का है आठ मार्च 2022, ठीक है। आप लोग अगर ऑफलाइन चालान से आप लोग फिलअप करना चाहते हो ये फॉर्म तो नौ मार्च 2022 तक फिलअप कर सकते हो। और last date for payment out challan during, अगर आप लोग चालान से लास्ट पेमेंट करना चाहते हो तो दस मार्च 2022 तक पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। वहीं बात कर ले अगर आप लोग किस तरह आप लोग गलत हो जाता है फॉर्म में या एप्लीकेशन आप लोग करेक्शन करना चाहते हो तो आप लोग ग्यारह मार्च 2022 तक करेक्शन कर सकते हो, ठीक है। वहीं बात कर लें जो कि टीयर वन यानी सीबीटी का फर्स्ट आप लोग एग्जामिनेशन होगा जो कि आप लोग का मई में एग्जाम होगा, ठीक है, 2022 में। और टीयर टू का जब भी आप लोग का होगा, जब आप लोग का रिजल्ट टीयर वन का आ जाएगा तो आप लोग को टीयर टू का भी शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। आगे की बात कर लें, इसमें आप लोग बात कर लें हम लोग पे स्केल की, तो पे स्केल क्या होने वाला आप लोग का, आप लोग बात कर रहे हैं लोअर डिवीजन क्लर्क जिसको आप लोग बोलते हो एलडीसी, ठीक है। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट, ठीक है, जिसे बोलते हैं जेसीए, इसका लेवल टू का आप लोग का सैलरी यहाँ पर रहने वाला, जो कि लगती है आप लोग को उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग एक और वैकेंसी जिसको बोलते हैं पोस्टल असिस्टेंट, जिसको बोलते हैं पीए, ठीक है, सॉर्टिंग असिस्टेंट जिसको बोलते हैं एसए, इसका पे लेवल होने वाला आप लोग का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये, ठीक है। नेक्स्ट और पॉइंट बात की बात कर लें, इसमें आप लोग अगर आप लोग डाटा एंट्री ऑपरेटर हो तो इसका पे स्केल होने वाला आप लोग का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये, ठीक है। ये लेवल फाइव का आप लोगों को सैलरी मिलने वाला। फिर data entry operator grade A का, तो इसका पे लेवल है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये, ठीक है। इसमें बात कर ले आप लोग की एज रिलेशन, आप लोग को किस कैटेगरी में कितना आप लोग को छूट मिलने वाला है, ठीक है। अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी से हो, ठीक है, तो आप लोग को तीन साल का यहाँ पे छूट मिलने वाला, और एससी एसटी से यहाँ पे आप लोगों को पाँच साल का एज रिलेशन छूट मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। और अगर आप लोग पीडब्ल्यू कैंडिडेट हो यानी दिव्यांग स्टूडेंट हो आप लोग, तो आप लोग को और ज़्यादा ही यहाँ पे आप लोग को मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग पूरा नोटिफिकेशन आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ कुछ दिया, ठीक है। नेम ऑफ पोस्ट आप लोग का डाटा एंट्री ऑपरेटर है, लोअर डिवीजन क्लर्क यानी एलडीसी, नेक्स्ट आप लोग का है postal assistant sorting and sorting assistant, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की बात कर ले तो नेक्स्ट आप लोग का है, इसमें आप लोग भर सकते हो कैंडिडेट अगर आप लोग इंडिया के हो, नेपाल के हो, भूटान के हो तो आप लोग एलिजिबल हो इसके लिए, ठीक है। आगे की बात कर ले एज लिमिट, जो कि आप लोग का एज लिमिट होना चाहिए 18 से 27 ईयर, ठीक है, जो कि आप लोग का 1 जनवरी 2022 को कंप्लीट होना चाहिए। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, अगर आप लोग एससी और एसटी कैंडिडेट हो तो आप लोग को 5 ईयर का आप लोग को रिलेशन मिलने वाला, यानी छूट मिलने वाला। और आप लोग अगर ओबीसी कैंडिडेट हो तो आप लोग को 3 ईयर का यहाँ पे छूट मिलेगा, ठीक है। पी डब्ल्यू एट कैंडिडेट को भी यहाँ पे दिया हुआ है, जिसके अनरिजर्व कैंडिडेट उनको 10 ईयर यानी 10 ईयर का मिलने वाला है। और पी डब्ल्यू एट कैंडिडेट जो कि ओ बी, ओ बी सी से बिलोंग करते हैं उनको 13 ईयर का यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। आगे बता दूँ और पॉइंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन आप लोग का होना चाहिए L D C post, J C A, P A, S A और डी ई ओ, ठीक है, यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का आप लोग अगर हो तो आप लोग को 12th पास होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से, ठीक है, और कोई भी कोर्स से, ठीक है। ज़रूरी नहीं आप लोग साइंस या आर्ट्स से हो, किसी भी कोर्स से हो सकते हैं, आप लोग कॉमर्स के भी स्टूडेंट यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। एक पॉइंट और है, आप लोग अगर data entry operator D U grade A में भरना चाहते हो और ऑफिस कंट्रोलर, ठीक है, एंड ऑडिटर जनरल के लिए तो आप लोग भरना चाहते हो तो आप लोग को 12th होना चाहिए, लेकिन आप लोग का मैथमेटिक्स यानी साइंस आप लोग को ज़रूरी होना चाहिए, ठीक है। और आगे की बात कर लें पॉइंट की, अब बात आती है how to apply, यानी अप्लाई आप लोग कैसे करना, तो आप लोग SSC के ऑफिशियल वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हो। उससे पहले आप लोग अगर न्यू कैंडिडेट हो तो आप लोग को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, आप लोग को एक फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है, उस पर सिग्नेचर होना चाहिए आप लोग का, और जो कि आप लोग का के बी साइज होना चाहिए 20 के बी से 50 के बी बीच, ठीक है। फ़ोटो का साइज होना चाहिए जो कि आप लोग का 4.5 हाइट और 3.5 वेट होना चाहिए, ठीक है। आप लोग को एक टेंथ का सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। मैं सब कुछ बताता हूँ आप लोगों को। सबसे पहले आप लोग बात कर लें अप्लीकेशन फ़ी की, तो अप्लीकेशन पे आप लोगों को मात्र 100 रुपये लगने वाला है सभी कैंडिडेट के लिए। आप लोग किसी भी नेट बैंकिंग कर सकते हो, यूपीआई कर सकते हो, ठीक है, या चालान के माध्यम से आप लोग फिलअप कर सकते हो, ठीक है। करेक्शन के लिए मैंने बता दिया था आप लोग करेक्शन करना, जो कि डेट मैंने बता दिया, ठीक है। तो ये सभी स्टेट में आप लोग यहाँ सेंटर ले सकते हो, ठीक है। और आगे की बात कर लें, आगे आप लोग का है, अब बात कर लें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले आप लोग को टेयर 1 का एग्जामिनेशन क्लियर करना है। टेयर 1 के एग्जामिनेशन के बाद आप लोग का टेयर 2 जो कि आप लोग का पेन पेपर का एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। इसके बाद आप लोग का जिस भी पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई किए उसके लिए स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दिया हुआ है candidate will be shortlist tier two examination on basis their performance tier one plus tier two subject having, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है सेकंड मिनिमम तैंतीस percent marks in tier two tier third examination skill test, जैसा कि मैंने आपको बताया, या टाइपिंग टेस्ट, जैसे कि आप लोग डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भरोगे तो आप लोग टाइपिंग टेस्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है, तो आप लोग पूरा रीड कर सकते हो इसको, ठीक है। पूरा कंप्लीट इसमें दिया नोटिफिकेशन में सब कुछ, ठीक है। तो आप लोग रीड कर सकते हो, जैसे कि देख सकते हो आप लोग, तो पूरा है। अब बात आती है रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पर आप लोग को मिलेगा देखिए फिलिंग ऑनलाइन एप्लीकेशन। तो सबसे पहले आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिला है, तो सबसे पहले पार्ट वन जो कि आप लोग रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो रजिस्ट्रेशन की आप लोग को कोई भी एक आप लोग को प्रूफ होना चाहिए, जैसे कि आप लोग को सबसे पहले मोबाइल नंबर होना चाहिए, ईमेल आईडी, आधार नंबर होना चाहिए, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट एक होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए आप लोग को फिर आप लोग का टेंथ का सर्टिफिकेट लगेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने ही बताया था आप लोग को टेंथ का सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट भी लगेगा, लेकिन रजिस्ट्रेशन के समय आप लोग को सिर्फ टेंथ का सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। और बेसिक डिटेल फिल करना, यही कुछ अपडेट थी जो कि मैंने इस वीडियो में बता दिया। आशा करता हूँ वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद है वीडियो लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।